Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, मैक्रो Economics की। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ये जानना चाहते हैं कि हमें अपने मैक्रो Economics में कौन-कौन से टॉपिक है जो अच्छे तरीके से करने हैं, या फिर लास्ट मोमेंट रिवीजन में वो हमें करने हैं, या ऐसे कौन से टॉपिक है गाइस जिनके आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो देखो, सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बताऊं, जब भी हम 12th क्लास में पढ़ाई करते हैं तो हमें हर एक चीज़ आनी चाहिए, because cbse में पता नहीं होता, कुछ भी पूछ लेते हैं। बट फिर भी ये कुछ ऐसे टॉपिक है गाइस जो बार-बार पूछे जाते हैं और ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डिफरेंसेस की। डिफरेंस हमें जो भी चैप्टर में गिवन होते हैं गाइस एक बार ज़रूर रीड आउट करना चाहिए, आने चाहिए, जिसमें स्टॉक एंड फ्लो में तो बहुत ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट डिफरेंस है और इसका एग्जाम्पल भी पूछ लिया जाता है, या आपको एग्जाम्पल दे देते हैं और आपको बोलते हैं रिकॉग्नाइज करो, बताओ ये स्टॉक कंसेप्ट है या फ्लो कंसेप्ट है, तो ये ज़रूर करना है। रियल एंड मनी फ्लो में क्या डिफरेंस होता है गाइस और ये इसे चार्ट के थ्रू कैसे प्रेजेंट किया जाता है वो आपको आना चाहिए। इंटरमीडिएट एंड फाइनल गुड्स, इसमें तो आपको रिकॉग्नाइज करना भी आ जाता है कि बताओ कौन सा इंटरमीडिएट गुड्स है कौन सा फाइनल, तो दोनों का डिफरेंस भी पता होना चाहिए। इसके साथ साथ कंजम्पशन एंड कैपिटल गुड्स में भी डिफरेंस आपको एक बार आना चाहिए, पूछा जा सकता है कई बार। इसके बाद गाइस जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है that is the double counting, यानी कि डबल काउंटिंग किसे कहते हैं और इसे कैसे ठीक किया जा सकता है, तो इस पर मेरी शॉर्ट्स बन रखी है गाइस, उसे ज़रूर देखना। इसके अलावा guys GDP and welfare, that is also very important guys, इसके ऊपर भी वीडियो बनी हुई है। जीडीपी एंड वेलफेयर क्या हमेशा साथ चलते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, इसको ज़रूर कंसेप्ट को देखना। 5 से 6 पॉइंट है गाइस, वो पूछे जाते हैं। इसके बाद पॉजिटिव एंड नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी किसे कहते हैं, इस पर भी वीडियोस, वीडियो सारे टॉपिक पर अवेलेबल है गाइस, बट ये आपको ज़रूर करने हैं। रिकॉग्नाइजेशन गाइस, जैसे आपको आइटम्स दे दी जाती है कि ये आपके नेशनल इनकम में आता है या जीडीपी में आता है या नहीं, तो रिकॉग्नाइज करना काफ़ी बार पूछा जाता है कि ये आपका रिकॉग्नाइज करो इंटर, इंटरमीडिएट गुड्स है या फिर फाइनल गुड्स है, तो इंटर, ये रिकॉग्नाइजेशन अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप अच्छी तरीके से कर सकते हो। हालांकि इस पर एक वीडियो आने वाली है गाइस जिसमें इसके सारे बेसिक कंसेप्ट मैं आपको सिखाऊंगी, तो वो वीडियो ज़रूर देखना ताकि आपके बेसिक कंसेप्ट इस पर मजबूत हो सके। इसके अलावा guys precautions in 3 method, national income में हम 3 मेथड पढ़ते हैं, value added, income and expenditure. तो जब उन्हें हम करते हैं मेथड्स को तो क्या प्रिकॉशंस हमें बरतनी चाहिए, यानी कि कौन-कौन सी चीज़ें जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए, तो इस पर भी वीडियो आने वाली है, यानी कि 2 चीज़ों पर वीडियो आने वाली है और ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद गाइस आपका जो नेक्स्ट चैप्टर आता है वो आपका आता है guys aggregate demand and related concept, जिसमें ऑलमोस्ट सारी चीज़ें प्रैक्टिकल है, यानी कि एडी का फॉर्मूला क्या होता है, एएस का फॉर्मूला क्या होता है, एपीसी, एपीएस कैसे निकलता है, ज़्यादातर चीज़ें प्रैक्टिकल है। लेकिन उसके साथ-साथ कुछ थ्योरी पोर्शन है जो इम्पॉर्टेंट है, जैसे कि इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं, ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं और उसका ग्राफ कैसे बनता है।
इसके अलावा गाइज एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट या एक्स एंट इन्वेस्टमेंट या एक्स पोस्ट सेविंग और एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं, ये भी कई बार पूछा जाता है, तो आपको ये आना चाहिए। इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट है गाइस और स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, ये भी आना चाहिए। हालांकि इन पे शॉर्ट्स बनी है, आप देख सकते हो आसानी से समझने के लिए। इसके बाद गाइस अगर हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ें इनकम डिटर्मिनेशन एंड मल्टीप्लायर, तो उसमें मल्टीप्लायर की working is very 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 important guys, अच्छी तरीके से करनी है मल्टीप्लायर की वर्किंग। कई बार थ्योरी में पूछ ली जाती है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की वर्किंग कैसे करी जाती है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है guys excess demand and deficient demand chapter है, जिसमें एक्सेस डिमांड किसे कहते हैं, ग्राफ कैसे बनता है, इन्फ्लेशनरी गैप जो आता है एक्सेस डिमांड से उसकी डेफिनेशन क्या है, सेम वे में डेफिशिएंट डिमांड क्या होता है गाइस और डिफ्लेशनरी गैप किसे कहते हैं, आना चाहिए आपको। इसके साथ साथ इसको कैसे मेजर किया जाता है, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी के थ्रू, तो उसमें बहुत सारे मेजर्स दे रखे हैं, बैंक रेट, रेपो रेट, वो ज़रूर एक बार वीडियो में भी देखना और समझना गाइस, इतना इजी कंसेप्ट है ना, और काफ़ी सारे बच्चे बहुत ज़्यादा इसको मुश्किल मानते हैं, बट इतना इजी कंसेप्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में। इसमें से पक्का एक चीज़ आती है आपको, एक्सेस डिमांड या डेफिशिएंट या इन्फ्लेशनरी गैप या डिफ्लेशनरी गैप, तो ये ज़रूर पढ़ना है आपने, जो कि बहुत आसान कंसेप्ट है, या उसको कैसे मेजर किया जाता है, ठीक किया जाता है, रेक्टिफाई, तो ये ज़रूर थ्योरी पोर्शन है गाइस, और बहुत कम सिलेबस है जो आप लोगों के इसमें आ रहा है, अदरवाइज तो पूरी पूरी बुक्स आती, तो आप अच्छी तरीके से अपना थ्योरी पोर्शन कवर कर सकते हो। गैप है आपके पास समय का, और फिर भी अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई डिफिकल्टी होती है तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, आईडी है tabita massey, या फिर youtube पे कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हो। Thank you.